नोकिया 5.1 प्लस नोकिया 6.1 प्लस याद है आपको अब ये फोन लॉंच होगा तो बहुत दीन हो गया अभी नोकिया फिर से और एक नया फोन भारत में लॉंच करने बारा है सिक्स तक जून को अब ये जो फोन लॉंच होने वाला है ये तो अल्रेडी एप्रिल के मैंने पे ये तो लॉंच हो गया था टाइवाउन पे मैं यहाँ पर बात कर रहा हूं नोकिया X71 यानि जो भारत में आएगा नोकिया 6.2 के नाम से चलिए आज इस वीडियो में मैं बात करूंगा इसी फोन के बारे में और नोकिया 6.2 का क्या फीचर्स होगा क्या स्पेक्स रहेगा इस फोन का भारत में किस प्राइस रेंज में ये लॉंच होगा और कब तक आपको ये आपके हाथ में देखने को मिल जाएगा तो चलूं कॉर्बुरा देली शुरु कोरी तातरी मेरा राम है शुमोन आप देखेंगो गैजिट्स वाला अब ये वीडियो अगर आपको पसंद हो रहा है आप नए हो मेरे चानल पर सब्सक्राइब करना मन पुलिएगा मेरे चानल को साथ में नोटिफिकेशन वेल को ज़रूर पूश कीजिएगा इससे आपको हर एक वीडियो उसका नोटिफिकेशन और अपडेट मिलता रहेगा इंस्ट्रग्राम पर मुझे फॉलो कर लिजिए वीडियो के रेस्क्रिप् पहारत में आने वाला है नोकिया 6.2 के नाम से डिजाइन हो या डिस्प्ले कैमरा हो या प्रोसेसर सब कुछ आपको बहुत अच्छा मिलता है इस स्मार्टफोन पे अभी नोकिया 6.2 में आपको 6.39 इंचेस का फुल एजडिप्लास फुल व्यू डिस्प्ले मिलेगा 2.5D क काप ग्लास मिलेगा 5.4 डिस्प्ले मिलेगा पहली बार आपको नोकिया के फोन में और कहीना कहीं ये कंपीट कर सकेगा जो सैमसंग ग्रक्सी M40 आरा है 11 अब जून को वो तो खेर बाद में देखेंगे अब इस फोन में आपको जो डिस्प्ले मिलता है वो IPS डिस्प्ले सु नोकिया का बहुत अच्छा होता है साथ में इस बार भी पीछे में आपको नोकिया के तरब से वही ग्लास डिजाइन मिलेगा ग्लास का उप्योग क्या गया है और बहुत ही अच्छा लग रहा है और एक बात कहूं जो इस बार आपको चेंज मिलेगा पीछे में वो तो इस Android One के साथ यह आ रहा है अभी इसमें आपको दो वैलेंट देखने को मिल जाएगा 6GB RAM और 64GB ROM के साथ और 6GB RAM और 128GB ROM के साथ उम्मीद करता हूँ नुकिया से के 4GB वाला वैलेंट भी वह भारत में लांच कर दे काफी अच्छा होगा बहुत सरे जो कस्टोमार है वो ले पाएंगे अभी इसमें आपको साथ Hybrid SIM स्लोटी देखने को मिल जाएगा यानि आप एड़ टाइम एक सीम एक MicroSD कार या तो आप दो सीम और एक MicroSD कार्ट का उपयोग कर सकते हों 4G VOLT तो आपको मिलेगा Dual 4G VOLT सब में नेटिव वीडियो कालिंग आप्शन अभी इस फोन में प्रोसेसर जो दिया गया है वो है Qualcomm Snapdragon 660 2.2 GHz पर ये Clock है AI प्रोसेसर है और ये एक OctaCore प्रोसेसर है ठीक है प्रोसेसर तो ठीक है पर इसका प्राइस अगर 20,000 से ऊपर है तो मैं कहूंगा थोड़ा सा ये हाई माना जाएगा प्राइस के साब से क्योंकि अभी आपको 14,000 में 15,000 में 675 मिल रहा है 710 मिल रहा है तो देखते हैं Nokia किस तरह का प्राइस इस पे सेट करते हैं अब एक कैमरा धासू होने वाला है इस फोन का कैमरा पीछे में आपको 48 मेगा पिक्सल का जो प्राइमरी सेंसर वो मिलेगा कल जैस अप्टिक्स के साथ और यहाँ पे जो सेंसर आपको मिलेगा वो Samsung GM1 वाला मिलेगा जो आपको Redmi Note 7S में मिलता है और इसका अपर्चर है F1.8 जो दूसरा कैमरा है वो है 8 मेगा पिक्सल का और इसमें आपको super wide angle lens मिलेगा जो 120 degree तक support करता है यहनी बहुत बड़ा फ्रेम है 5 मेगा पिक्सल का depth sensor मिलेगा और आपको flash light मिलेगा 4K video recording का option मिलेगा EIS मिलेगा और सामने में ध्या गया है आपको punch hole display जहाँ पे कैमरा है और य display flash भी आपको मिल जाएगा बैटरी अगर मैं यहां पर कहूं तो यहां पर थोड़ा सा आपको sacrifice करना होगा क्योंकि इस बार आपको Nokia 6.2 में मिलता है 3500 image का बैटरी और हां fast charging option है 18 watt का charger आपको out of the box मिलेगा USB Type-C है जो मुझे काफी अच्छ लगा वो है Nokia 6.2 में आपको Ozo audio का support मिलेगा यानि 3D surround sound वाला जो record होता है न वो recording आप कर सकोगे वीडियो के बाद यानि वीडियो सूट करने के बाद और इसमें आपको Dolby surround sound का आपको एक support भी मिल जाएगा Android 1 के साथ या रहा है Android 1 program के साथ यानि आपको 2 सल तक आपको update मिलता रहेगा Android 9 के साथ आ रहा है और एक दंबाई सिंपल इसका user interface और लगबग stock Android यह वाई है आपको मिलेगा तो यही था Nokia 6.2 आपको कैसा लगा यह spec सुनके मुझे काफी अच्छा लगा मैं वेट कर रहा हूँ Nokia 6.2 को खरिदने के लिए